कि है गाइस दिस इस मनीश और आप देख रहें इस्टडी प्लैनेट आज हम बात करने वाले काफी इंट्रस्टिंग टॉपिक के बारे में जिसका नाम है रोल of military in politics या इसको हम समझ सकते हैं कि military intervention in politics मतलब सैना का राजनीती की अंदर हस्तशे तो इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे बहुत सारी ऐसी बातें और कुछ examples को भी समझेंगे पड़ेंगे कि जैसे पाकिस्तान है बंगलदेश है बहुत सारी अरब countries है और इवन आज के डाइम पर मैंनमार है जिन देशों ने military problems को face किया है मतलब military rule की problems को face किया है तो हम डिसकस करेंगे इस वीडियो के अंदर और जानेंगे आकिर क्या रीजन से जिसकी वजह से किसी भी देश की सेना इतने आराम से वहां की चुनी सरकार को तकता पलट करके अपना स्टाशन स्थापिद कर लेती है तो यह वीडियो काफी interesting होने वाली है तो आए शुरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं इसके historical background की तो historical background की अगर बात करें जब दृतिविश्विद के बाद second world war के बाद दुनिया के बहुत सारे देश आजाद होका रहे तो third world जो countries थी जिनको हम आज developing countries जो कि उस वक्त LDCs मतलब least developed countries थी तो उन देशों के अंदर और अल्रडी बहुत सारी problems वो लोग face कर रहे ते आजादी के बात जैसे कि कहीं पर poverty थी economic crisis था mal nutrition था health epidemics की बहुत सारी problems थी उन में उसके लावा natural resources का का काफी exploitation उनका हो चुका था तो यह काफी ideal situation थी मतलब काफी सही situation थी कि उस वक्त जो उनकी military थी military already अपने आप में एक authority है और powerful authority है उस वक्त उनके लिए काफी अच्छी ideal situation था कि उन्होंने क्या किया ऐसी situation में लोग की help करके उनकी sympathetic gain करके अपने rule को legitimize करने की कोशिश की तो यह हमने second war के end के बाद काफी सारे देखने को मिला उसके बाद इसके अंदर एक दूसरा वेव भी निकल के यह दूसरी वेव दूसरी लायर थी 1990 के बाद cold war के बाद जैसे ही cold war खतम हुआ 1990 के बाद disintegration हो गया Soviet Union एक power का तो उससे related जो 15 देश पहले उसके साथ जुड़े हुए थे वो 15 देश अब सभी अलग-अलग आजाद देश बन चुके थे और Soviet Union की जो सारी powers थी वो रशिया को मिल चुकी थी तो रशिया तो अपने आप में काफी मजबूत था लेकिन जो बाकी 15 स्टेट्स थी 15 राज्य थे वो Soviet Union से जब अलग हुए तो उनके अंदर भी कोई कानुन विवस्ता नाम की चीज नहीं थी किसी को नहीं पता था कि आजादे के बाद की उनका जो रूल है वो किसके हाथ म जाने वाला है या किसकी वहाँ पर सत्ता आने वाली है और ऐसे में हमने देखा भी बहुत सारी अरब कंट्रीज भी इस वक्त 2011 तक हमने काफी लेट तक देखा कि वहाँ पर काफी सारे अंदॉलन हुए तो आप चाहो तो मैंने एक अरब स्प्रिंग की उपर पूरी वीडि को लाने के लिए तो वीडियो काफी इंट्रस्टिंग अरब स्प्रिंग के नाम से उसमें आप देखो कि कैसे अरब की जो कंट्रीज हैं वहाँ पर मिलिटरी डिक्टेटरशिप हुआ करती थी और कैसे बहुत सारे आंदॉलन के बाद वह जो वेव चली थी अरब स्प्रिं जा रहे थे अलग अलग एथनिक ग्रूप्स थे उसमें से मिलिटरी ग्रूप भी एक अलग था पॉलिटीशन अलग थे तो सब लोग चाहते थे कि देश के अंदर उनका रूल आए तो पावर को रिगेन करने के लिए सबी ग्रूप्स आपस में लड़े जा रहे थे ऐसे मै अब ही सबसे ज़ो मजबूत जो पक्ष था वह मिलिटरी का था कि क्योंकि मिलिटरी काफीवीपूरफूल थी तो ऐसे सिच्वेशन में भी मिलिटरी रूल को काफी जादा बढ़ावा मिला अपने रूल को स्तैब्लिश करने का तो यह था मिलिटरी रूल के आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं जिससे आपको क्लास 11 12 ग्रैजुएशन या पोस्ट ग्रैजुएशन से रिलेटिड पॉलिटिकल साइन्स और हिस्ट्री के बहुत सारे आपके स्लेबस से रिलेटिड वीडियो हमारे चैनल पर मिल जाएंगी और उसके अलावा आप हमारे टेलिग्राम चैनल को जॉइन कर सकते हैं तो जिसमें आपको एसोल के अपडेट्स आपके ग्रैजुएशन से रिलेटिड बहुत सारी अपडेट्स आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगी और इसके लावा आप किसी भी टॉपिक पर चाहते हैं मैं वीडिय कॉज तो पॉलेटिकल कॉज का मतलब है कि जब किसी भी देश की सरकार इलेक्टिड गवर्मेंट मतलब लोगों के दौरा चुनी गई सरकार अगर वहां के लोगों की उम्मीदों को पूरा करने में फुल्फिल नहीं होती है मतलब दा गॉवर्मेंट अज फेल तो maturial form of government बना लिया मतलब एक तना शाहज रवाया सरकार ने अपना लिया जिस्से लोगों को परेशान करने लगी हो सरकार या फिर लोगों के अधिकारों को सरकार ने चीन लिया हो अधिकारों को सप्रेस करने के बाद MRS वो सरकार जो है लोगों के जिम्मिदार है नहीं लोगों के लिए वेलफेर के लिए काम कर रही है तो ऐसी situation में जो लोग हैं एक नफरत create होती है सरकार के खिलाफ एक discontent create होता है सरकार के खिलाफ और ऐसी situation में military सबसे पहले इसका फायदा उठाती है तो military interfere करती है और interfere करने के बाद जो भी leaders होते हैं उनको पकड़ के jail में डालती है या फिर किसी भी तरीके से interfere करके अपने rule को establish करने की कोशिश करती है तो यह हमारा पहला reason दूसरे reason भी हमारा इसी से मिलता जोलता है तो हमारा दूसरे reason है corruption तो ब्रस्टाचार भी एक important reason है हमने अरब spring के अंदर आप लोग देखोगे पढ़ोगे तो अरब spring के अंदर सबसे common problem यह थी कि जब अरब की जो countries थी तुनेशिय वगरा एजिप्ट यमन वगरा तो इन सब देशों में सबसे बड़ी problem corruption एक काफी बड़ा reason था कि जो सरकार है वो एक तानाशाही सरकार रूप उल्री ले चुकी है इसके बाद उसके बहुत सारे corruption के cases निकल कर आते हैं तो एक तरीके से हम समझ सकते हैं सरकार है वो लोगों के taxes का पैसा लोगों के welfare में ना इस्तिमाल करके अपने profit के लिए इस्तिमाल करती है अपने आपको मजबूत बनाती है तो यह एक situation होती है जब situation काफी खराब हो जाती है और सरकार जो है साविधानिक तरीके से काम ना करके corruption कर रही होती है और law and order को failure हो जाता है तो ऐसे situation में भी क्या करती है military interfere करती है और interfere करने के बाद जो भी corrected leaders होते हैं उनको सीधे तोर पर arrest कर लेती है और rule create करने की कोशिश करती है और ऐसे situation में जो आम आदमी है वाके जो लोग भी है वो भी military के rule को legitimize करने की कोशिश करते हैं और कोई भी उसका pose नहीं करता है अब हम बात करते है अगले reason की तो अगले reason भी काफी important है वो है military and political collation कि जब सैना और राजनिती का गट जोड हो जाता है वैसे तो दोनों का अलग-अलग रास्ते है और अलग-अलग काम है सैना का काम है राज्जी की रक्षा करना और politicians का politics का काम है राज्जी को चलाना जो कि लोगों के द्वारा चुनी गए एक सरकार हो लेकिन जब इनके बीच में एक line होती है जो उनको अलग करती है जब वो line पूल को बनाई रखने के लिए और दूसरी तरफ military भी इसका अस्तेमाल करेगी सरकार का की जल्ली से जल्ली promotion पाने के लिए जैसे military के अंदर कुछ लालची leaders होंगे जो हमेशा जली promotion पाने के लिए सरकार के साथ जुड़े हुए होंगे या फिर उनके कुछ महतवकांशा हो होंगी कि army से retire होने के बाद मतलब armed forces से retire होने के बाद उनको राजनिती के अंदर कोई important post मिल जाएगी तो ऐसे situation सबसे खराब होती है जब क्या होता है वह जो लाइन होती है जो रेखा होती है जो की अलग-अलग कर रही होती सरकार को सैना से जब वह लाइन खराब हो जाती ह ऐसे में एक दूसरे के कामकाज के अंदर दोनों ही जो forces हैं जो दोनों ही parties है वह बहुत अराम से interfere कर सकती है तो यह भी काफी ideal situation बन जाती है जब कोई भी सैना सरकार का टक्ता परड़ करके अपने rule को establish कर ले अब हम बात करते हैं आखरी और सबसे important reason की वह सबसे important reason है popularity मतलब लोग प्रियता ऐसा बहुत देशों में देखने को मिला है जहां पर सैना की जो लोग प्रियता है सैना की जो साशा के जो leaders है उनकी लोग प्रियता सरकार से काफी जादा होती है हम example के आपको देते हैं छोटा सा इंडिया और पाकिस्तान का अगर आप देखो तो भारत के अ हो या लोगों का इसके जांकारी ना हो लेकिन पाकिस्तान में या फिर चाय के अंदर जौन पर लोगों के उपर जठा भरोसा था जब जानने के लिए कि अगला को बनने वाला ह निधा – कलवा मैनमार और काफी इंट्रस्टिंग बंदर एक सहना ने पूरिया सरकार का पलड मैनमार की ने बना राख दिया बहुत देटेल में उसका ट्क्रेप्चिन आपको जो लिंक है डिस्क्रेप्चिन मिल जाएक आप सकते हैं तो यह पूरा टॉपिक था हमारा मिलिटर रूल के उपर आपको टापिक समझ आया होगा तो अगर आपको वीडियो इंफर्मेटिव लगी हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और जाया सदर शेयर कर सकते हैं थैंक यू सो मच फर वाचिंग